नमस्कार मैं हूँ आपके साथ कंचन भारदवाज और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल जीवन कोश प्रिगनेंसी के शुरुआती तीन महीने मा और बच्चे के सिहत के लिए बहुत इंपोर्टन्ट होते हैं तीन महीने डाइट पर सबसे ज्यादा ध्यान देने की जरुरत होती है इंदेंसी के पहले और आखली तीन महीने में ज्यादा सतरकता बरतनी की जरुरत होती है बॉलिवुट की सबसे स्टाइलिश डिवा सोनम कपूर प्रेगनेंट है और इस टाइम वो अपना बहुत जादा ध्यान रख रही है सोनम कपूर ने अपना experience शेर करती हुए बताया कि उन्हें अपनी डाइट और exercise पर बहुत ज्यादा ध्यान देनी की जरूरत है और जो कि वो दे भी रही है तो चले आज के वीडियो में हम सोनम कपूर के प्रेगनेंसी डाइट प्लाइन के बारे में जानेंगे साथ ही ये भी जानेंगे कि वो कौन-कौन से exercise कर रही है प्रेगनेंसी में तो परिशानिया होती ही है श्रुवाती दोर थोड़े ज्यादा खठिन होते हैं मोशन सिकनेस के कारण कई बार महिलाओं को ज्यादा परिशानी होती है लेकिन थोड़ी साफधानी से इसे काब में किया जा सकता है सोनम ने अपना experience शेयर करते हुए बताया कि उनके लिए प्रेगनेंसी के शुरुवाती महीने मुश्किल भरे रहे हैं लेकिन बहतर देखभाल सही डाइट प्लान और प्रेगनेंसी में किये जाने वाले योग से वो अब बहतर महसूस कर रही है सोनम इन दिनों हाई प्रोटीन डाइट पर हैं हाला कि उनके सुभे की शुरुवात डूसे से होती है सोनम की डाइट में 15% फैट के साथ हाई प्रोटीन फूड होता है खुद को हल्दी रखने के लिए वो योग पर ज्यादा फोकस कर रही है वो नहीं चाहती की प्रेगनेंसी में उनका बेवजा वेट बड़े इसलिए वो अपने सारे काम खुद ही करती है जिससे वो फिजिकली एक्टिव भी रहती है आपको बता दे सोनम का पूर का सुभा का ब्रेक्फिस्ट हेल्दी नाश्ते के साथ शिडू होता है दरसल एंटी ओक्सिडन से भर पूर्ट चीजों से दिन की शुरुआत करने से वेक्ति को दिन भर एक्टिव रहने में मदद मिलती है साथ ही हेल्थ भी अच्छी बनी रहती है सोनम नाश्ते में आधा बहुत ताजे फल खाती है जिन में आम, पोमिलो और बेरीज शामिल है इसके अलावा सोनम अपने नाश्ते में ग्लूटिन फ्री टोस्ट और एक चोथाई एवोकाडो खाती है कभी कभावरो बेकफ़स्ट में डोसा भी खाना पसंद करती है आपको बता दे, वो बदाम के दूद से बनी कॉफी पीती है लंच में सोनम, आधा कप चावल, 75 ग्राम मचली, उबली हुई, सालमन या गुरिल फिश खाना पसंद करती है आपको ये भी बता दे, मचलियों में उमेगा 3 फैटी ऐसिड मिलते हैं जो स्किन को स्मूद और हेल्दी रखते है इसके साथ ही सोनम एक कप उबली हुई मौस मी सबज्या भी लेती है सोनम का कहना है कि वो हमेशा से इस बात का विशेश ध्यान रखती है कि वो रात का खाना साथ साड़े साथ बजे से पहले खा लें साथ ही डिनर में सबसे पहले विजिटेबल सूप लेती है इसके अलावा वो आधा कप सबजी, पकी हुई या सॉल्टेट परंपिडिक धंग से पकाई हुई खाती है एक तिहाई कप आलू, चावल या फ्लैक नूडिल्स लेती है आपको बता दे, सोनम को घर का बना, साफ सुत्रा, यानि हाईजिनिक तरीके से बना हुआ खाना पसंद है सोनम डिनर में कार्भो हाइडरिट लेती है, साथ ही सभी पोशक तत्व उनके बॉड़ी में चाहें, इसका वो पूरा ध्यान रखती है आपको बता दे, उनको क्रेविंग्स भी होती है, वो बताती है कि उनको चॉकलेट की क्रेविंग्स बहुत होती है इसलिए कभी कभा वो डाक चॉकलेट भी खा लेती है तो दोस्तों ये था सोनम कपूर का स्पेशल डाइट प्लाइन, जो कि वो अपना प्रेग्नेंसी के फर्स्ट ट्राइमस्टर में फॉलू कर रही थी अगर आप भी अपनी किसी पसंदीत से लेप का डाइट प्लान और फिटनेस रूटीन जाना चाहते हैं तो हमें कमिन करके ज़रू बताएं फिल्हाल आपके वीडियो में लेगिन ऐसे ही कहने वीडियो हम आपके लिए लाते रहेंगे सबसे पहले आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल न पूले